Film की शुरुआत में हम पेशेवर चोरों की एक टीम से मिलते हैं। लिली है, विल्सन जो सेवानिवृत्त है, लुकास जो हैकर है और मिगुएल। अपनी योजना शुरू करने से 5 दिन पहले मिगुएल और उनके अंकल विल्सन कैरिबियन के एक शानदार रिसोर्ट में जाते हैं, जहां मिगुएल वहां एक वेटर के रूप में अपने बॉस की नजर में काम करते हैं। जब मिगुएल रिसोर्ट के मेहमानों की सेवा करता है तो वह पूल के पास आराम कर रही लिली से मिलता है, जो लोगों से चोरी करने के लिए देख रही है। एक पेशेवर चोर के रूप में लिली किसी की चाल और दिखावट से उनकी संपत्ति का आकलन कर सकती है। इसके अतिरिक्त लुकास कंप्यूटर और गेम्स के साथ साथ अमीर परिवार से भी आता है। उस रात मिगुएल की मुलाकात एक स्पेनिश पर्यटक लुइस से होती है, जो अपने परदादा फ्रांसिस्को डे मोंटेयो और एजे द्वारा ली गई खजाने की बात करता है, जो लुइस के पिता के अनुसार कभी युकातान नहीं छोड़ा। अजय टुक मायन काल में मान्यता प्राप्त खान वंश के अंतिम शासक थे। बहुत संपत्ति इकट्ठा करने के लिए जाने जाते हैं, जिसमें शुद्ध सोने से बना एक विशेष जगुआर मूर्ति शामिल है, जिसके साथ उन्हें दफनाया गया था। इस बीच कोई अनजान व्यक्ति लुइस पर गुप्त रूप से नजर रखता है। उसी समय मिगुएल, जो कि नशे में है, लुइस के साथ उसके होटल के कमरे में जाती है, जहां लुइस उसे अपने शरीर पर बने नक्शे को दिखाता है, जो लुइस द्वारा वर्णित खजाने के प्रलोभन से है। मिगुएल इसके शिकार के बारे में सोचना शुरू करता है, जब तक कि वह पूल के किनारे सो नहीं जाता। पिछली सुबह मिगुएल लुइस से मिलने के लिए उसके कमरे में जाने का प्लान बनाता है, लेकिन उसे वहां नहीं मिलता। मिगुएल, जो कि जुआन मोरालेस का बेटा है, एक प्रसिद्ध पुरातत्ववेत्ता है, जिसने युकाटन मेक्सिको में कई मय सभ्यता की कलाकृतियां पाई थीं। दुर्भाग्य से जुआन का दिमाग पहले जितना तेज नहीं है। उसके बाद मिगुएल एक पत्रिका पढ़ता है और एक आगामी कार्यक्रम के बारे में पता चलता है, जो मयान संग्रहालय के उद्घाटन का जश्न मना रहा है। एक युवा पुरातत्वविद एरियल द्वारा संगठित, जो कभी जुआन का छात्र था, जबकि मिगुएल अपने चाचा के साथ एक चोर बन गया। मिगुएल, जो अभी भी बचा था, चीजें चुराने में पहले से ही कुशल था और अपने पिता के साथ छोटी उम्र में ही कार चलाने में सक्षम था। उस समय वह अभी भी बचा था। उस समय जुआन को अवैध खजाना शिकारी पकड़ लेते हैं, इसलिए मिगुएल ने तेजी से हस्तक्षेप किया ताकि दोनों बच सकें। लेकिन मिगुएल की नीयत पूरी तरह से अच्छी नहीं थी। वह पर्यटकों को बेवकूफ बनाकर नकली प्राचीन कलाकृतियां बेचकर पैसा कमाना चाहता था। उसके चाचा, जो पुलिस वाला होने का नाटक कर रहे थे, ने मिगुएल को उसकी झूठ में पकड़ लिया। मिगुएल ने गिरफ्तार होने का नाटक किया। उसके बाद मिगुएल ने विल्सन को लुइस से मिलने के बारे में बताया, जिसके पेट पर खजाने का नक्शा टैटू था। अगली बार हम मिगुएल की कहानी को और करीब से देखेंगे। अगली सुबह मछुआरों को समुद्र में एक आदमी का शव मिला। उसी समय इंस्पेक्टर कॉनेच अपनी सहायक इनेस के साथ आए। उन्होंने पाया कि मृत व्यक्ति लुइस था और उसके पेट पर गुदा हुआ खजाने का नक्शा काटा गया था। जल्द ही विल्सन सूचित करते हैं कि लुइस मृत पाया गया है हालांकि मिगुएल ने उसके पेट पर फ्रांसिस्को the Montejo और खान वंश के ग्लिफ का हस्ताक्षर देखा था, लेकिन मिगुएल इतनी आसानी से हार नहीं मानता, क्योंकि उसने पहले ही नक्शे की तस्वीर खींच ली है। पता चला कि मिगुएल पूरे माया राष्ट्र के नक्शे को चोरी करने पर विचार कर रहा है, जिसे एरियल के संग्रहालय में प्रदर्शित किया जाएगा, क्योंकि डिग्री और समन्वय के बारे में कोई सुराग नहीं है। फिर मिगुएल ने लिली को फिर से भर्ती करने की योजना बनाई है, जो एक भेष विशेषज्ञ है, और लुकास, जो हैकिंग में कुशल है। अचानक किसी ने मिगुएल का फोन पकड़ लिया और भाग गया, इसलिए उसने उनका पीछा किया। चोर, एक औरत, साहसिकता से मिगुएल के फोन के साथ एक पुल से कूद गया। यह देखते ही विल्सन ने तुरंत चोर को पकड़ लिया, लेकिन जब उसने महसूस किया कि उसका पुलिस बैज नकली है तो वह शांत रही। अंत में मिगुएल को अपना फोन वापस मिल गया और उसे चोर का बैग मिला, जिसमें चोरी किए गए फोन भरे थे। इस दौरान क्रूज जहाज पर एक व्यक्ति ने मिगुएल को ध्यान से देखा। उसके पास लुइस की त्वचा का एक टुकड़ा था जिस पर एक टैटू था। इसके बाद मिगुएल ने लिली को लाखों डॉलर की कीमत वाले खजाने का नक्शा चुराने में मदद करने की कोशिश की, लेकिन लिली रुचि नहीं ले रही थी। इसलिए मिगुएल ने उसे नशे में धुत पर्यटकों से पैसे चुराने को प्राथमिकता देने के लिए आलोचना की। दृश्य मुर्दा घर में बदल जाता है, जहां इंस उस आदमी के शरीर को दिखता है जिसकी पेट की त्वचा गायब है। इसके बाद इंस को आदमी की पैंट की जेब में एक होटल के कमरे की चाबी मिलती है। दूसरी ओर लिली हर पर्यटक को ध्यान से देखती है, यह पता लगाने की कोशिश करती है कि कौन अमीर है, जब तक कि वह एक को चुन नहीं लेती जो लगभग $10 लाख का लगता है। अपनी कौशल का उपयोग करते हुए लिली ने आदमी का बटुआ और फोन चुपचाप चुरा लिया, लेकिन वह होटल के कमरे से बाहर निकलते ही पुलिस ने उसे पकड़ लिया और उसे जेल में डाल दिया। एक बड़ा फिरौती नहीं चुका पाने पर लिली अनिच्छा से मिगुएल से मदद मांगती है। मिगुएल की मदद से लिली को अंततः रिहा कर दिया जाता है, लेकिन वह अभी भी उसके प्रति ठंडी है, भले ही वे रोमांटिक रूप से जुड़े हुए थे। मिगुएल की मदद से आभारी लिली अनिच्छा से चोरों के गिरोह में शामिल हो जाती है। इस बीच लुकास सफलतापूर्वक उस संग्रहालय में हैक कर लेता है जिसे एरियल खोल रही है। योजना के अनुसार उद्घाटन से 2 दिन पहले टीम ने जानबूझकर एयर कंडीशनिंग सिस्टम बंद कर दिया। लिली एक छात्र के रूप में प्रच्छन्न होती है। लिली असली तकनीशियन को रोक देती है जो एसी को ठीक करने वाला था, कहती है समस्या ठीक हो गई है। उसके बाद विल्सन और मिगुएल एसी तकनीशियन बनकर अंदर जाते हैं। वे छत पर जाते हैं जहां मिगुएल वेंटिलेशन डक्ट से होकर मायानेशन नक्शे वाले कमरे तक पहुंचता है। लेकिन एक समस्या है, क्योंकि वेंटिलेशन सिस्टम का लेआउट लुकास ने उन्हें जो बताया था उससे अलग है। सौभाग्य से मिगुएल का भाग्यशाली सिक्का उसे दाएं जाने के लिए कहता है और वह नक्शे के ठीक ऊपर पहुंच जाता है। सीसीटीवी कैमरा हैक करने के बाद मिगेल नीचे आता है और नक्शे के प्रत्येक पृष्ठ की तस्वीरें लेता है। थोड़ी देर बाद वह अपना लुक बदलकर अन्य मेहमानों जैसा दिखने लगता है। दुर्भाग्यवश मिगुएल गलती से अलार्म सेंसर पर पैर रख देता है और वह कमरे में फंस जाता है। दूसरी ओर लुकास को कमरे में अतिरिक्त सुरक्षा के कारण आगे बढ़ने में कठिनाई होती है, जिससे प्रक्रिया लंबी हो जाती है। मिगुएल को मुसीबत में देखकर विल्सन जल्दी से लिली को वापस संग्रहालय में उसकी मदद के लिए ले जाता है। इस बीच एरियल, जो अपने मेहमानों में व्यस्त था, अपने सहायक द्वारा मॉनिटर रूम में बुलाया गया। उसी समय कॉन्च और इंसवे पुलिस वाले हैं जिन्हें म्यूजियम की सुरक्षा करने की जिम्मेदारी सौंपी गई है।
फिर इंस कॉन्च को बताती है कि एक सेवक जिसने हाल ही में अपने बॉस की सेवा की ने उसका बटुआ चुरा लिया है। दूसरी ओर थकान से तंग आकर मिगुएल सिगरेट पीकर आराम करने की कोशिश करता है। अचानक अगले कमरे में लाल बत्ती नीली हो जाती है। उसी समय एरियल के सहायक कमरे में कुछ भी संदिग्ध नहीं देखते, इसलिए उन्हें लगता है कि यह सिस्टम में कोई समस्या है। धोखा महसूस करते हुए एरियल सीधे नक्शे के कमरे में जाती है। पता चलता है कि फायर अलार्म सिस्टम ने कमरे को साउंड प्रूफ बना दिया है, जिससे मिगुएल के लिए सांस लेना मुश्किल हो गया है। लिली ने एक मोहक रूप धारण कर चालाकी से एरियल का ध्यान भटकाया, जिससे मिगुएल को भागने का मौका मिला। शुरुआत में एरियल ने लिली के बहाने पर भरोसा नहीं किया और उसे रोकने का नाटक किया, लेकिन जब उसे लिली पर एक निमंत्रण कार्ड मिला तो उसने उसे जाने दिया। इस बीच मिगेल किसी तरह भागने में कामयाब रहा। जैसे ही एरियल कमरे में आई, उस समय विल्सन ने मिगेल को एरियल के पैरों के पास छिपा हुआ देखा। बाद में मिगेल नीचे आया और विल्सन के साथ जाने वाला था, लेकिन वह रुक गया जब उसे पता चला कि लिली अभी भी अंदर है। यह देखकर एरियल को मिगुएल पर संदेह हुआ क्योंकि उसके कपड़े गंदे थे, लेकिन मिगुएल ने कहा कि यह बस नवीनतम फैशन है। एरियल उसे खोज पाती इससे पहले लिली ने जल्दी से मिगुएल का फोन ले लिया। मिगुएल और एरियल दोनों लिली की सुंदरता और आकर्षण से मोहित हो गए। आखिरकार चोरों का समूह फिर से अपने ठिकाने पर मिला। देखे जाने या जानकारी लीक होने से बचने के लिए लुकास ने मानक प्रक्रिया सुझाई कि अपने फोन को फ्रिज में रख दें। उसके बाद उन्होंने माया राष्ट्र के खजाने के नक्शे की सभी तस्वीरें देखी और उन्हें सावधानीपूर्वक उन तस्वीरों से मिलाया जो मिगुएल ने लुइस के शरीर से ली थी। थोड़ी देर बाद उन्होंने एक जगह पर ध्यान केंद्रित किया जिसे जोनेट कहा जाता है, जो पानी से घिरा हुआ है। हालांकि लिली इसके बारे में निश्चित नहीं थी क्योंकि इसकी सुरंगें भूल भुलैया जैसी हैं। उन्हें अज्ञात किसी ने उनके पूरे खजाने की योजना के बारे में उनकी बातचीत को सुना। लुकास योजना में महत्वपूर्ण होने के बावजूद शुरू में हिचकिचा रहे थे क्योंकि उनके माता पिता जल्द ही वापस आ रहे थे, लेकिन लिली ने उसे किसी भी हालत में शामिल होने के लिए मना लिया। दुर्भाग्यवश उनकी योजनाएं गड़बड़ हो गईं जब विल्सन ने गलती से एक संदेश का उत्तर दिया जो किसी के सुनने के कारण उनके योजनाओं को लीक कर सकता था। उसी समय होटल की सुरक्षा फुटेज देखते हुए इनेस ने मिगुएल को देखा, जिसे उसने चोर समझा था। वह लुइस के साथ एक कमरे में जा रहा था। थोड़ी देर बाद ग्रुप ने मेक्सिको के युकाटन के लिए होटल छोड़ने की योजना बनाई। जैसे ही इंस मिगेल को पकड़ने के लिए आई, जब उसने उन्हें पुकारा तो मिगुएल और लुकास उससे दूर भाग गए। हालांकि पुलिस ने उन्हें करीब से पीछा किया, वे भागने में सफल रहे। इस बीच एक युवा चोर जिसका नाम सीट लॉली था, अपनी मां और भाई बहनों का वित्तीय रूप से समर्थन कर रही थी। जल्द ही मिगुएल ने सीट लॉली की गोताखोरी की कला को देखा और उसे नौकरी की पेशकश की। कुछ चर्चा के बाद सीट लॉली ने शर्तों को मान लिया, जिसमें हर दिन अग्रिम $20,000 प्राप्त करना शामिल था। पता चला लुकास को सीट लॉली देखते ही तुरंत आकर्षित हो गया। उसके बाद टीम ने लुकास से सीट लॉली के भुगतान में मदद करने के लिए कहा। अपने कौशल का उपयोग करते हुए लुकास ने एटीएम से निकाले गए पैसे को बढ़ाने की योजना बनाई। इस बीच एक माफिया बॉस, जिसे लुइस के शरीर पर मिला नक्शा था और कोई मिगुएल की टीम की जासूसी कर रहा था, अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। माफिया बॉस और उनके समूह समय से पहले सिंकहोल स्थान पर पहुंच गए।
जो पानी के नीचे था। हालांकि माफिया बॉस द्वारा किराए पर लिया गया गोताखोर, जो अनुभवी नहीं था, आगे जाने से मना कर दिया और अंत में वह मारा गया। दूसरी ओर समूह खजाने की खोज में जा रहा था, लेकिन अचानक सड़क के बीच में पुलिस अधिकारी गश्त कर रहे थे। जब उनसे उनके आईडी और लाइसेंस मांगे गए तो उन्हें पता चला कि विल्सन का लाइसेंस समाप्त हो चुका था। हालात और बिगड़ गए जब सीट लॉली ने देखा कि एक अधिकारी मिगुएल की फोटो पकड़ रहा है। इस स्थिति का सामना करते हुए लिली ने मिगुएल को याद दिलाया कि उन्होंने टिजुआना में क्या किया था। तो मिगुएल और विल्सन बाहर आ गए कार, जबकि लिली ने सीट लॉली को ड्राइव करने के लिए कहा। हालांकि पुलिस ने उन पर गोली चलाई और पीछा किया, वे पैदल भागने में कामयाब रहे और अपने गंतव्य की ओर बढ़ते रहे। थोड़ी देर बाद जब वे झील वाली गुफा में पहुंचे तो टीम ने गोता लगाने और खजाने के सुराग खोजने की तैयारी की। पानी में एक सोनार डिवाइस का उपयोग करना। लुकास ने अनुमान लगाया कि खजाना 100 से 150 मीटर दूर था। संचार उपकरणों की मदद से सीट लॉली ने गोताखोरी की दूरी को समायोजित किया। इस बीच बाहर पहरे पर खड़े विल्सन को किसी का संदेश मिला जिसमें आरण की पुनर्भुगतान की मांग की गई थी।
तुरंत ही।
खजाना मिलने के बाद लुकास ने तुरंत अपना हिस्सा चाहा। डाइविंग करते समय सीट लॉली काफी दूर चली गई और अपनी सारी ऑक्सीजन का उपयोग कर लिया। यह जानकर लुकास चिंतित हो गया और जल्दी ही एक छोटे ऑक्सीजन टैंक के साथ नीचे चला गया। गुफा के अंदर सीट लॉली को एक छोटा सा छेद मिला जहां वह सांस ले सकती थी और फिर उसने मिगुएल को बताया कि उन्होंने जो ढूंढ रहे थे वह मिल गया। उसी समय लुकास किसी को बचाना चाहता था। यह जानने पर कि गोताखोरी खजाने की खोज के लिए थी, सीट लॉली ने जोर दिया कि उसे खजाने का एक हिस्सा मिलना चाहिए क्योंकि वह भी टीम का हिस्सा थी। थोड़ी देर बाद सीट लॉली को पानी में एक बॉक्स मिला जिसमें छात के आकार के पत्थर थे। जैसे ही वे ऊपर आए, वे अपराधियों के एक समूह से मिले जिन्होंने विल्सन को पकड़ लिया था। जब उन्होंने मिगुएल को डिब्बा देने के लिए मजबूर किया तो उसने पत्थर को पानी में फेंकने की धमकी दी। भागने के बाद मिगुएल ने जानबूझकर पत्थर निगल लिया, जिससे अंततः उसकी गिरफ्तारी हुई। जैसे ही विल्सन और अन्य अपराधियों से बचने की कोशिश कर रहे थे, सीट लॉली ने लुकास को एक पेड़ में सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया क्योंकि उसका पैर घायल हो गया था और वह तेजी से नहीं दौड़ सकता था। हालांकि विल्सन ज्यादा हिल नहीं सकता था, लेकिन लिली ने तुरंत एक हमलावर से लड़ने में उसकी मदद की। जब हमलावर फिर से उठ गया, लिली ने उसे एक पत्थर से बेहोश कर दिया। मिगुएल को अपराधियों द्वारा ले जाए जाने को देखते हुए लुकास ने अपने गेमिंग कौशल का उपयोग करते हुए स्थिति की तुलना फोर्टनाइट खेलने से की। पास में एक मोटरसाइकिल देखकर लुकास ने मिगुएल को ले जा रही कार का पीछा करने का मौका लिया। पता चला कि यह लुकास का असली दुनिया में पहली बार मोटरसाइकिल का इस्तेमाल था और वह डर गया था जब अपराधी ने गोली चलाई। लेकिन लुकास ने अपनी मोटरसाइकिल तेज कर दी और आखिरकार कार में ट्रैकर को जोड़ने में कामयाब रहे। हालांकि अंत में वह भी गिर गया। बाद में मिगुएल को गैंग लीडर मुख्यालय, जिसका नाम मार्को है, ले जाया गया, जहां एक सर्जन मिगुएल के पेट से अर्धचंद्राकार पत्थर निकालने के लिए तैयार था। इस बीच विल्सन, लिली और सीट लॉली को पैदल चलना पड़ा क्योंकि अपराधियों ने विल्सन की कार ले ली थी। दूसरी ओर लुकास ने पैदल ही ट्रैकर के संकेत का पालन किया, लेकिन विंचेंजो ने ट्रैकर को ढूंढकर तोड़ दिया। जब वे कार के गुजरने का इंतजार कर रहे थे, विल्सन ने लुइस की त्वचा देखी जिसमें उन खजानों के बारे में सुराग थे जो उसने अपराधियों से लिए थे। और फिर सीट लॉली ने साहसपूर्वक एक गुजरती कार को रोका और होटल वापस जाने के लिए लिफ्ट मांगी। इस बीच लुकास गैंगस्टरों के मुख्यालय पहुंच गया। वह इमारत की छत पर चढ़ गया और मिगुएल को खोजने के लिए एक छोटे ड्रोन का उपयोग किया। अंततः उसे एक जेल की कोठरी में देखा। पहले तो मिगुएल उलझन में था, लेकिन फिर उसने महसूस किया कि लुकास ड्रोन को नियंत्रित कर रहा था। उस पल लुकास ने मिगुएल से वादा किया कि वह तब तक नहीं जाएगा जब तक उनकी टीम उसे बचाने नहीं आ जाती। दुर्भाग्य से मार्को ने ड्रोन को अक्षम कर दिया, इसलिए लुकास जल्दी से जंगल में भाग गया। इस बीच मिगुएल ने विल्सन को फोन करने और यह बताने में कामयाबी हासिल की कि उसे गैंगस्टर के मुख्यालय में रखा गया था। अपराधियों से निपटने के लिए लिली ने ऑक्टेवियो से मदद लेने की योजना बनाई, जो अब अपने जहाज पर ध्यान करता था। पहले ऑक्टावियो ने खुद को सशस्त्र किया जब लिली अप्रत्याशित रूप से आई। पता चला कि ऑक्टेवियो लिली का साथी था जब तक उसने पेशेवर चोर बनने के लिए सेना से सेवानिवृत्त नहीं हो गया। हालांकि ऑक्टेवियो ने कहा कि उसे पैसे की जरूरत नहीं है और उसने शुरू में खजाने की खोज में शामिल होने से इनकार कर दिया। लिली को उन पर विश्वास नहीं हुआ। उसे पता था कि ऑक्टावियो का पूर्व वकील उसके बाहर आने के बाद से उसे ढूंढ रहा था। आखिरकार ऑक्टावियो मान गया और उसने लिली को अपने हथियारों का बड़ा संग्रह दिखाया, जिसमें उसके पसंदीदा भी शामिल थे। जल्द ही लिली और टीम लुकास को जंगल में सोते हुए पाए और फिर मार्को के मुख्यालय की ओर बढ़े। उसी समय सर्जन जो मिगुएल के पेट का ऑपरेशन करने वाले थे आ गए थे। इस बीच लिलिया की पसंदीदा राइफल में सिरिंज बुलेट थे, जिसने उन्हें मार्कोस के बेस पर गैंग सदस्यों से जल्दी निपटने में मदद की। समय बर्बाद न करते हुए ऑक्टेवियो और लिली छत से एक साथ काम करते हैं ताकि गैंगस्टरों को सटीकता से मार गिराया जा सके और कोई भी घायल न हो। इस बीच सीट लॉली और लुकास ने जेल की कोठरी के पास दो दुश्मनों को मार गिराने के लिए टीम बनाई। दूसरी तरफ मिगुएल ने बिना एनेस्थीसिया के पेट की सर्जरी करवाई, जिससे वह दर्द में चिल्ला उठा। उसी समय ऑक्टेवियो ने गिरोह के नेता से हाथों हाथ मुकाबला किया, हमलावरों के खिलाफ मजबूत संकल्प दिखाया। मुख्यालय के चारों ओर विस्फोटक लगाने की जिम्मेदारी वाले विल्सन ने फिर से विंचेंजो का सामना किया। दुश्मन को गोली मारने के बजाय लिली ने विंचेंजो के पैर में गोली मार दी, लेकिन सिरिंज की सुई इस गैंगस्टर को गिराने में विफल रही। सौभाग्य से विल्सन के पास अपने कृत्रिम पैर का उपयोग करने का विचार था। विंचेंजो पर हमला करना। मार्को के बाहर आने के बाद लुकास और सीट लॉली अंदर गए। मार्को को झटका लगा जब उसने देखा कि उसके गुर्गों के हारने के बाद ऑक्टेवियो शरीरों के ढेर से बाहर निकला। जैसे ही मार्को ने ऑक्टावियो को शूट करने का लक्ष्य साधा, लुकास ने जल्दी से मिगुएल को सेल से बाहर निकाल दिया, जिससे टीम मुख्यालय से सफलतापूर्वक भाग निकली। थोड़ी देर बाद टीम मुख्यालय से सफलतापूर्वक भाग निकली और होटल लौट आई, ऑक्टेवियो समेत, जो जीवित रहने में कामयाब रहा, भले ही उसका शरीर विस्फोट के धूल से ढका हुआ था। इसके बाद सीट लॉली यह जानकर हैरान रह गई कि लूकस होटल मालिक का बेटा था। हालांकि ऑक्टेवियो के वादे के भुगतान 1 मिलियन की तुलना में सीट लॉलीज के $20,000 की बहस हुई, क्योंकि पत्थर को नहीं हटाया जा सका।
मिगुएल ने अंततः इसे बाथरूम का उपयोग करते हुए बाहर निकाल दिया, यह मानते हुए कि यह खजाने का सुराग था। जब उसने पत्थर को अपने पिता को दिखाया तो जुआन खुश था, लेकिन उसने कहा कि उन्हें 3 पत्थरों की जरूरत है, जिसमें पृथ्वी और सूर्य के पत्थर शामिल हैं, सुनहरे जगुआर को पाने के लिए। हालांकि उन्हें नहीं पता था कि पत्थरों को कहां खोजें, एक ने एरियल से मदद मांगने का सुझाव दिया। यह सुनते ही मिगुएल को दुख हुआ, क्योंकि ऐसा लग रहा था कि उसके पिता को लगा कि वह सक्षम नहीं है, जिससे विल्सन निराश हो गया। मिगेल ने गलती से अपने पिता की डायरी वहीं छोड़ दी, जिसमें महत्वपूर्ण सुराग हो सकते हैं। अचानक आइंस और उनकी पुलिस टीम ने समूह पर हमला किया और ऐसा लगता है कि वह ऑक्टेवियो को जानती थी। उस क्षण मिगुएल ने अपने पिता को विंसेंजो द्वारा ले जाते हुए देखा और उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन नहीं रोक सका। अंत में इनसे द्वारा गिरफ्तार किए जाने पर गिर गया। अस्पताल में एक पुलिस अधिकारी ने मिगुएल को चेतावनी दी कि यदि वह अपने पिता को सुरक्षित रखना चाहता है तो कुछ न कहे। इसी बीच अपराधियों का एक और गिरोह पुलिस स्टेशन में पकड़ा गया, जहां यह खुलासा हुआ कि इनेस ऑक्टेवियो की प्रेमिका हुआ करती थी। हालांकि उनके आपराधिक रिकॉर्ड थे, जासूस को उनसे कोई सहयोग नहीं मिला। इस बीच लुकास की मां को अपने बेटे के स्टेशन में परेशानी में होने की परवाह नहीं थी, क्योंकि वह अपनी व्यस्तताओं में लगी हुई थी। ऑक्टावियो, जो पहले इनेस का साथी था, जानता था कि वह एक विधवा थी और उसका एक बच्चा था। जब उन्होंने लुइस की तस्वीर दिखाई तो किसी ने उसे नहीं पहचाना। इसी समय इनेस गुस्से में थी जब उसने पाया कि उसके बेटे का अपहरण कर लिया गया था। कुछ ही समय बाद मिगुएल की पूछताछ के दौरान वह इनेस द्वारा दिखाए गए साक्ष्यों को नकार नहीं सका, जैसे कि उसे लुइस को होटल के कमरे में ले जाते हुए सीसीटीवी फुटेज। तभी इंस को एहसास हुआ कि लुइस के पेट से निकाली गई त्वचा वास्तव में एक नक्शा था।
एक खजाना। इस बीच
ऑक्टावियो, जिसे सेल में फेंक दिया गया था, ने आसानी से भाग निकला उस पिन का उपयोग करके जो उसने इनसे लिया था। उसके बाद उसने एक ब्रेकआउट शुरू किया, लेकिन उन्हें एक निरीक्षक द्वारा रोका गया जो अप्रत्याशित रूप से उन्हें सभी को जाने दिया। यह एक दुर्घटना निकली। पता चला एरियल ने उनकी रिहाई की व्यवस्था की थी।
उसके बाद
एरियल मिगुएल की मदद की पेशकश करता है, जिसे वह एक संरक्षक के रूप में देखता था, और कहता था कि उसे उनके संग्रहालय में चोरी के बारे में पता है, लेकिन मिगुएल ने प्रस्ताव ठुकरा दिया। बाद में इनेस ने अपने बॉस से शिकायत की कि वह रिश्वत ले रहा था। समुद्र तट पर इकट्ठा होते समय ऑक्टेवियो और सीएट लॉली ने समूह छोड़ने के बारे में सोचा, लेकिन उन्हें फोन कॉल्स द्वारा बाधित किया गया, शायद उन लोगों से जिन्होंने हुआन का अपहरण किया था। उन्हें वान का पत्थर ढूंढना था ताकि उसे वापस लाया जा सके। पता चला जुआन को मार्को के नए बेस में रखा गया था और उसने कहा कि वह एक पुरातत्वविद है जो माया खजाने की तलाश में है, बिल्कुल मार्को की तरह। दूसरी ओर इनेस ने अपने विकलांग बेटे से बात की और अपने पूर्व पति के बारे में शिकायत की, जिसने जज को रिश्वत दी थी। थोड़ी देर बाद विल्सन के कार्यालय में एक बैठक के दौरान टीम ने देखा कि वे मार्को के आदमियों द्वारा देखे जा रहे थे। मिगुएल ने जल्दी से 3 शूरवीरों की कहानी सुनाई, जिनका नाम पेड्रो, अलोंसो और फ्रांसिस्को था, जिन्होंने खजाना पाया लेकिन स्पेनिश राजा से छुपाया। अपने पिता की डायरी वापस पाने के लिए मिगुएल ने सुझाव दिया कि वे एक ध्यान भटकाव पैदा करें। इस बीच लिली का पीछा विंचेंजो कर रहा था, जबकि ऑक्टेवियो गुप्त रूप से उनकी कार के नीचे छिपा हुआ था। थोड़ी देर बाद मिगेल के साथ विल्सन की बारी थी, फिर मार्को के एक आदमी के साथ। उस क्षण लिली एक नेल सैलून में चली गई और विंसेंजो पास के एक रेस्तरां में खाने गया। उसी समय लुकास ने दुश्मन के एक फोन को हैक करने की कोशिश की। नगर चौक में मिगुएल अपने पिता के घर वापस जाने के लिए कार से उतरा, जबकि लिली अपनी पहचान बदलकर विंचेंजो से बचने की कोशिश कर रही थी, जो व्यस्त होकर खा रहा था। जब मिगुएल ने अपने पिता की एक तस्वीर देखी जिसमें वह एक ग्लोब पकड़े हुए था, तो उसे एहसास हुआ कि जर्नल उसके अंदर हो सकता है। थोड़ी देर बाद लिली पृथ्वी के पत्थर और सूर्य के पत्थर के बारे में पता लगाने के लिए एरियल के घर गई। हालांकि एरियल को माया खजाने पर विश्वास नहीं था, उसने लिली को अपने नक्शों में से एक दिखाया जिसमें मिगुएल की डायरी से महत्वपूर्ण सुराग थे। आवर्धक कांच का उपयोग करते हुए लिली ने एरियल की हार में अपना जेड पत्थर देखा। जब मार्को के आदमियों को एहसास हुआ कि उन्हें एरियल की जगह पर धोखा दिया गया था, उन्होंने मार्को को बताया। मार्को ने लुकास को अपने फोन में हैक करने का मौका दिया। नतीजतन मार्को तब चौंक गया जब मिगुएल ने उसे कॉल किया, अपने पिता से पत्थर के बदले बात करने को कहा। मिगेल ने सोचा कि पत्थर शूरवीरों की कब्रों में हो सकते हैं, जैसा कि लिली ने पहले अनुमान लगाया था। अचानक इंस ने मिगुएल पर बंदूक तान दी। मून स्टोन को पकड़े हुए वह शुरुआत में अपराधियों को गिरफ्तार करना चाहती थी, लेकिन फिर उसने कहा कि उसे भी खजाने का हिस्सा चाहिए। जब वे मुख्यालय पहुंचे तो ऑक्टेवियो ने तुरंत मार्कोस हिंचमैन को अपंग कर दिया, लेकिन ऑक्टेवियो को जुआन नहीं मिला, केवल उसका सिगरेट बट मिला। यही पता चला कि मार्को का बॉस वास्तव में एरियल था। समूह खुद को एक कैथेड्रल चर्च में पाता है, जहां माना जाता है कि शूरवीरों को दफनाया गया था। लिली और कुछ सदस्य पादरी को मूर्ख बनाने के लिए भेष बदल कर गए, जबकि विल्सन मिगुएल के साथ ग्वाटेमाला साम्राज्य के गवर्नर के क्वार्टर में गए, जहां चोरी की गई कलाकृतियां रखी गई थीं। थोड़ी देर बाद लिली ने एक व्यक्ति की मदद करने का नाटक किया, जिसे पूजा के लिए अंदर जाने के लिए पादरी को मनाने के लिए ग्रस्त माना गया था। साथ ही एक रिश्वत भी दी। कैटाकॉम्ब रूम की तलाशी लेते समय मिगेल को सूरज का पत्थर और लिली के लिए एक सुंदर हार मिला, लेकिन वे सुरक्षा द्वारा पकड़े गए। सौभाग्य से इनेस ने मिगुएल और विल्सन को बचाया और सबूत रखे। उसके बाद ऑक्टावियो ने एक शूरवीर की कब्र खोदी और पृथ्वी का पत्थर पाया। उसी समय टीम को तब आश्चर्य हुआ जब मिगुएल ने इंस को उनके नए सदस्य के रूप में पेश किया। टीम के पास जो पत्थर थे उनके साथ उन्हें खजाना कहाँ है ये पता लगाना था। उन्हें मिलाने के बाद एक प्रकाश दिखाई दिया, लेकिन अचानक लुकास की मां मारिया गायब हो गई। वेनेसा ने आकर उन्हें बाहर निकाल दिया क्योंकि उसने होटल का भुगतान किया था। थोड़ी देर बाद जुआन को मुक्त करने के लिए मिगुएल ने एक डुप्लीकेट बनाने का विचार किया, लेकिन मार्को अचानक आ गया, ये जानते हुए कि उनके पास सभी 3 पत्थर हैं और मिगुएल को उन्हें सौंपने के लिए मजबूर किया। इस बीच एरियल ने एक को खजाने के बारे में बताने की कोशिश की, लेकिन एक को याद नहीं था कि उसने डायरी कहाँ छोड़ी थी। उस क्षण मिगुएल ने लिली को फिर से जीतने की कोशिश करने के लिए एक चोरी का हार दिया। इस बीच लुकास को खजाने की खोज के लिए धन संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ा क्योंकि मरिसा ने उसका क्रेडिट कार्ड ब्लॉक कर दिया था। दूसरी ओर सीट लॉली ने नकली कॉपी बनाने के लिए आवश्यक उपकरण चुरा लिए और उन्हें विल्सन को दे दिया। इसके बाद मिगुएल और लिली एरियल के घर गए ताकि जुआन को बाहर निकालने में मदद मांग सकें, बिना यह जाने कि जुआन के अपहरण के पीछे एरियल था। फिर मिगुएल ने एरियल पर भरोसा किया अपने जर्नल के साथ, सोचते हुए कि एरियल पुरातत्व के बारे में अधिक जानता है।
थोड़ी देर बाद एरियल ने उन्हें अपने यॉट पर आमंत्रित किया, लिली को अपनी दौलत से प्रभावित करने की कोशिश की। इसके बाद लिली ने बाथरूम जाने का नाटक किया और चोर होने के नाते एक बंद कमरे में चोरी छिपे घुस गई और जुआन को पाया, लेकिन एरियल ने उसे पकड़ लिया। इस बीच ऑक्टेवियो ने इंस को अपने हथियार दिखाए, हालांकि काम के लिए केवल एक बंदूक की जरूरत थी। एक डिनर के दौरान जिसे लुकास ने अपनी मां को ग्रुप से मिलवाने के लिए आयोजित किया था, सीट लॉली ने अपनी करियर एक इन्फ्लुएंसर के रूप में बताया। हालांकि उसने चुपके से भोजन के दौरान मरिसा का बटुआ लिया ताकि उसका ATM card चुरा सके। इस बीच विल्सन ने योजना के अनुसार पत्थर को सफलतापूर्वक दोहराया। एक अन्य स्थान पर एरियल और उसके गार्डों के साथ मिगुएल और विल्सन की मार्को और उसके सहयोगियों से मुलाकात हुई। जब सीट लोली और लुकास ने छिपे हुए स्थान से देखा, उसी समय लिली ने अपने स्कर्ट के नीचे छुपाई हुई डायरी को चुपके से जुआन को दे दिया। मीटिंग के दौरान मार्को ने मिगुएल पर दबाव डाला कि वह पत्थर तुरंत सौंप दे। तब यह पता चला कि एरियल वास्तव में मार्को का बॉस था। जब यह स्पष्ट हो गया कि पत्थर नकली था तो विल्सन ने अनिच्छा से असली पत्थर दे दिया। मिगेल को पहले से ही अपने पिता की अनोखी गंध पहचानने के बाद एरियल के विश्वासघात का संदेह था। इसके अलावा मिगुएल ने एरियल के गार्ड्स को अधिक पैसे दिए, जिससे टीम बिना किसी परेशानी के निकल गई। दरवाजा खोलने में शुरुआत में संघर्ष करने के बावजूद लिली और जुआन को अंततः इनेस ने बचा लिया, जिन्होंने लिली के हार में छिपे एक उपकरण का उपयोग करके उनका पता लगाया। उसके बाद मिगुएल को यह जानकर राहत मिली कि उसका पिता सुरक्षित है। पता चला कि उसने जानबूझकर एरियल को दो मूल पत्थर लेने दिए थे, जबकि हरे जेड वाले को अपने पिता की रक्षा के लिए रखा था। उन्होंने यह भी महसूस किया कि वे असली चंद्रमणि के बिना खजाना सुरक्षित नहीं कर सकते। इसे अच्छी तरह से चर्चा करने के बाद उन्होंने निर्णय लिया कि खजाना शायद अभी भी पिरामिड में है। थोड़ी देर बाद टीम युकाटन मैक्सिको के लिए उड़ान भरने के लिए तैयार हो गई और वे प्लेन में सोते समय तक जश्न मनाते रहे। इस बीच ऑक्टेवियो ने देखा कि पायलट अप्रत्याशित रूप से विमान छोड़ रहा है। दूसरी ओर एरियल ने विमान के उड़ान भरने से पहले किसी के साथ सौदा किया। हवाई जहाज में टीम घबरा गई क्योंकि विमान बिना पायलट के उड़ रहा था। संदेह था कि उनके पेय में नींद की गोलियां मिली हुई थीं। ऑक्टावियो ने को पायलट का दरवाजा खोलने की कोशिश की, लेकिन वह नहीं खोल पाया। हालांकि उन्हें यह जानकर राहत मिली कि विमान अभी भी पिरामिड की ओर जा रहा था। उनकी मुख्य चिंता यह थी कि उन्हें किसने नशा दिया। थोड़ी देर बाद विल्सन ने सबसे पहले बोलते हुए कहा कि पिछली रात उसे लूट लिया गया। लुकास के फोन विश्लेषण ने उसका समर्थन किया। उसी समय सीट लॉली को बोर्ड पर 3 पैराशूट मिले, जो सभी 7 यात्रियों के लिए पर्याप्त नहीं थे। उन्होंने जोड़े में कूदने का फैसला किया, गद्दार को पीछे छोड़ते हुए। उसके बाद मिगुएल ने स्वीकार किया कि वह अपने पिता के लिए गांजा लेने गया था, जबकि लिली ने कहा कि उसे घर पर हमला किया गया था। थोड़ी देर बाद सीट लॉली यह दावा करते हुए कि वह पार्टी में थी, लुकास के कमरे से पैसे चुराने की कोशिश करते हुए पकड़ी गई। उसके बाद इंस ने घर जाने की बात कबूल की।
जबकि ऑक्टेवियो ने अपना फोन साझा करने से इनकार कर दिया। अचानक विमान ने गंभीर हलचल का अनुभव किया, जिससे लिली गिर पड़ी, जिससे मिगुएल ने पैराशूट लेकर उसके पीछे कूदने का फैसला किया। इसके बाद लुकास और सीट लोली एक साथ कूद गए, जबकि इनेस ने विल्सन और ऑक्टेवियो से उनके साथ जुड़ने का प्रस्ताव दिया, लेकिन ऑक्टेवियो ने विमान पर खुद को बलिदान करने का फैसला किया। अंत में वे सब सुरक्षित उतरे, हालांकि पहले वे बिखर गए थे। यह खुलासा हुआ कि मिगुएल ने पिछली रात लिली की मदद की थी। अतिरिक्त रूप से इनेस ने कबूल किया कि वह मिगुएल के साथ इसलिए शामिल हुई क्योंकि उसे अपने बच्चे की वापसी के लिए धन चाहिए था, भले ही उसे राष्ट्रपति को रिश्वत देनी पड़े। उसके बाद विल्सन ने मिगुएल की सुरक्षा के महत्व पर जोर दिया, जिसे वह अपने बेटे की तरह मानता था। लिली ने जब विल्सन की दवा के बारे में जाना तो पता चला कि मिगुएल के चाचा अग्नाशय के कैंसर से जूझ रहे थे। थोड़ी देर बाद समूह पिरामिड की यात्रा जारी रखने के लिए फिर से इकट्ठा हुआ, लेकिन जब वे पहुंचे तो मार्को ने फिर से उनका सामना किया। यह पता चला कि लिली गद्दार थी। उसने एरियल का प्रस्ताव स्वीकार करने की बात मानी। उसके बाद टीम को पिरामिड के अंदर एक गुफा में फेंक दिया गया, जहां से बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं था। उसके बाद लिली ने एरियल को बताया कि खजाना कहां हो सकता है। प्राचीन दस्तावेज में सुराग मिले कि फ्रांसिस्को ने खजाना ले लिया और अपनी प्रेमिका को पीछे छोड़ दिया। अप्रत्याशित रूप से ऑक्टेवियो प्रकट हुआ और टीम को बचा लिया। ऐतिहासिक रिकॉर्ड में फ्रांसिस्को दो जहाजों के साथ सैंटियागो डी क्यूबा के लिए स्पेन रवाना हुआ। एक जहाज अपने गंतव्य पर पहुंच गया, लेकिन दूसरे की किस्मत रहस्यमय बनी रही। इसके बाद लिली ने माना कि 3 दिनों के बाद लापता जहाज डूब गया, संभवतः कंकुन या क्यूबा के पास। उसी समय एरियल इस बात से अनजान था कि लिली ने उसे नींद की गोलियों से नशा कर दिया था। टीम के संदेह के बावजूद लिली ने टीम के साथ धोखा नहीं किया था। अचानक मार्को संग्रहालय में फिर से प्रकट हुआ। मार्को ने अब एरियल के आदेशों का पालन नहीं किया और खुद को गोली मार ली। यह खुलासा हुआ कि मार्को के चेहरे पर निशान बचपन में मिगेल द्वारा अपने पिता को बचाते समय की गई कार्रवाई के कारण था। उसी समय विल्सन ने उसे रोका जब यह अपराधी मिगुएल को गोली मारने वाला था। दुर्भाग्य से विल्सन की मौत हो गई। उस समय टीम संग्रहालय में फंस गई थी। ऑक्टेवियो और इनेस को इसकी जानकारी नहीं थी। संग्रहालय में एक पिछले अनुभव को याद करते हुए मिगुएल ने सभी को अपनी सांस रोकने की सलाह दी। सील किए गए संग्रहालय के कमरे के अंदर वे सांस लेने के लिए संघर्ष कर रहे थे जब सीट लॉली ने उसकी बेड़ियों को ढीला कर दिया। उसी समय निगरानी कैमरों से देखे जाने का एहसास होने के बाद ऑक्टावियो ने टीम की मदद करने के लिए दौड़ लगाई। हमलावरों को हराकर और गंभीर चोटों के बावजूद दरवाजा खोलने के लिए मजबूर कर दिया। विल्सन बच गया, उसकी गंभीर हालत के बावजूद। इसके बाद उन्होंने एरियल को पकड़ा, फिर भी उसके प्रति नाराजगी महसूस की। चिकित्सा सहायता से इनकार करते हुए विल्सन ने मिगुएल को अपने कैंसर निदान के बारे में बताया। टीम के साथ अपनी मृत्यु तक रहने का विकल्प चुना। कुछ समय बाद समूह अपनी यात्रा के लिए एक नाव पर रवाना हुआ। थोड़े समय के साथ विल्सन ने लिली को एक नए नाम के साथ पासपोर्ट दिया, फिर मिगुएल से एक आखिरी सिगार मांगा। पता चला कि विल्सन चाहता था कि मिगुएल को खजाने का उसका हिस्सा मिले और सफलता मिलने पर समुद्र में दफनाने की इच्छा व्यक्त की। बाद में विल्सन की मृत्यु हो गई।
जिससे मिगुएल और टीम दुखी हो गए। उस रात मिगुएल ने नक्शा का अध्ययन किया और तारों के बारे में सोचा। शुरुआत में नक्शा बेकार समझते हुए मिगुएल ने अपना विचार बदला जब उसने छिपे हुए निशान पाए। मानचित्र को अपने स्टार चार्ट के साथ मिलाकर मिगुएल ने खजाने के स्थान के निर्देशांक को डिकोड किया, जो खतरनाक पानी में था, जहां जहाज अक्सर डूब जाते थे। बिना देरी किए टीम ने अपने नाव को समन्वय की ओर बढ़ाया। कुछ ही समय बाद टीम ने फ्रांसिस्को के डूबे हुए जहाज के स्थान को सफलतापूर्वक पहुंचा। फिर मिगुएल, सीट लॉली और लुकास समुद्र तल तक गए और एक बॉक्स को निकाला, जिसे उन्होंने जल्दी से किनारे पर लाया। इसके बाद उनके पास मौजूद 3 पत्थर चाबी के रूप में बॉक्स खोलने के लिए काम आए। मिगुएल ने समझाया कि तीनों शूरवीरों की अनूठी विशेषताएं और रुचियां थीं और वास्तव में वे सभी बहुत समान थे। दरअसल फ्रांसिस्को को एक धोखेबाज और चोर के रूप में जाना जाता था। फ्रांसिस्को ने इसे 3 चाबियों से सुरक्षित किया क्योंकि पेड्रो और अल्फोंसो पहले मारे गए थे, लेकिन फ्रांसिस्को द्वारा रखा गया मूनस्टोन की ही एकमात्र की थी, जिसके लिए अन्य 2 की आवश्यकता नहीं थी। उसी क्षण मिगुएल ने मून की का उपयोग किया और अंततः वह खजाना जो वे इतनी देर से तलाश रहे थे सफलतापूर्वक प्राप्त हो गया। गहनों और सोने के अलावा इस चेस्ट में पन्ना आंखों वाला एक जगुआर था। उसी समय खतरे को भांपते हुए इनेस ने सच्चाई की खोज की। एक बार फिर मार्को और उसके गुर्गे खजाने का दावा करने के लिए प्रकट हुए। ऑक्टावियो ने मार्को का सामना करने की कोशिश की, लेकिन उसके आदमियों द्वारा तेजी से काबू कर लिया गया। चुप न रहते हुए इनेस ने जल्दी से मार्को के सहयोगियों से निपटा। लिली ने अपराधी पर आखिरी प्रहार किया। जैसे ही मार्को ने वापस हमला करने की तैयारी की, एरियल ने हस्तक्षेप किया और पहली गोली चलाई। आखिरकार मिगुएल ने अपने चाचा के हत्यारे को खत्म कर दिया। उसके बाद एरियल ने गोल्डन जगुआर को अपने संग्रहालय में जोड़ने का लक्ष्य रखा ताकि हर कोई उसकी सुंदरता का आनंद ले सके। हालांकि बाकी सोना टीम के लिए खुला था। जैसे ही लिली अपने जगुआर के साथ जाने वाली थी, मिगुएल उसे जाने नहीं देना चाहता था, ने उसे घातक रूप से गोली मार दी। आखिरकार गोल्डन जगुआर एरियल के संग्रहालय में समाप्त हो गया और प्रत्येक टीम सदस्य को खजाने से बड़ी रकम मिली। उस क्षण में जुआन मिगुएल की सफलता पर गर्वित था और इनेस को उसका बच्चा वापस मिल गया। ऑक्टेवियो ने पूरे समय उसकी देखभाल करने की पेशकश की। हालांकि हर कोई सोचता है कि लिली मर गई है, लेकिन वास्तव में मिगुएल लिली के साथ फिर से मिल जाता है। यह पता चलता है कि यह उनकी योजना का हिस्सा है कि उसकी मौत को नकली बनाना है। मिगुएल उसे अगले साहसिक कार्य में वापस आमंत्रित करता है, जो फिल्म का अंत है। कहानी से सबक लें। जब खजाना खोज रहे हों तो सुनिश्चित करें कि आपका पैराशूट सोने के बैग से भरा ना हो। और अगर आप कभी भी खजाने की तलाश में हैं तो अपने भाग्यशाली सिक्के को न भूलें, क्योंकि आप कभी नहीं जानते कि यह आपको एक सुनहरे जगुआर तक कब ले जा सकता है।